गुड मॉर्निंग बच्चों, हम लोग पिछले वीडियो में बहुपद क्या है तथा बहुपद के शून्यांकों के बारे में पढ़ा। आज हम इस वीडियो में बहुपद के शून्यकों के ज्यामितीय अर्थ के बारे में पढ़ेंगे। अब हम बहुपद के शून्यकों का ज्यामितीय अर्थ देखेंगे। तो पी एक्स बराबर टू एक्स प्लस थ्री, तो पी एक्स को हम वाई मान लेते हैं, तो वाई बराबर टू एक्स प्लस थ्री। अब हम इस जो रैखिक बहुपद दिया हुआ है उसका हम ग्राफ खींचेंगे। उसके लिए हमें ये जो डाटा दिया हुआ है उसका हमें सारणी बनाना होगा, यानी कि एक्स वाई, यहाँ पे हम एक्स का मान हम रखते जाएंगे तो वाई का मान हमें मिलता चला जाएगा। तो एक्स, एक्स बराबर हम माइनस टू लिए तो वाई बराबर हमको माइनस वन मिला, एक्स बराबर वन रखें तो वाई बराबर हमको फाइव मिला। यहाँ जो हम लोगों को सारणी मिला उसका हम लोग ग्राफ खींचते हैं। यहाँ पे एक्स बराबर माइनस टू, तो हम एक्स डैश की ओर देखते हैं, एक्स बराबर माइनस टू और वाई बराबर माइनस वन, वो वाई वाई डैश की तरफ देखते हैं। तो एक पॉइंट हमें मिला माइनस टू और माइनस वन। अब दूसरा पॉइंट देखते हैं कि वन, तो एक्स बराबर वन है तो एक्स की ओर है तो वन, और वाई बराबर फाइव है तो वो वाई की ओर है। तो दूसरा पॉइंट हमें मिला एक वन और फाइव। अब हम दोनों पॉइंट को क्या करते हैं, मिला देते हैं। जब हम इन दोनों पॉइंट को मिलाते हैं तो देखिए एक्स एक्सिस पे एक अस पे एक बिंदु पे प्रतिच्छेद किया है, एक बिंदु पे प्रतिच्छेद किया है किसमें, माइनस थ्री बाई टू व जीरो पे। एक्स एक्सिस जहाँ पे वो जिस बिंदु पे वो प्रतिच्छेद किया है माइनस थ्री बाई टू व जीरो पे, वो जो बहुपद दिया हुआ है उसका शून्यक है। तो हम कह सकते हैं कि बहुपद टू एक्स का जो शून्यक है उस बिंदु का एक्स निर्देशांक है जहां y बराबर टू एक्स प्लस थ्री का ग्राफ एक्स अक्ष को प्रतिच्छेद करता है।
अब हम द्विघात बहुपद में देखते हैं। पी एक्स बराबर a x square plus b x plus c. तो पी एक्स के बराबर हम वाई लेते हैं तो वाई बराबर a x square plus b x plus c. इसका जो ग्राफ होता है या तो ऊपर की ओर खुला हुआ वक्र होता है या तो नीचे की ओर खुला खुला हुआ वक्र होता है। और हम इस प्रकार के वक्र को हम परवलय कहते हैं।
हमें किस प्रकार से इसका ग्राफ खींचना है उसके बारे में हम लोगों को नहीं पढ़ना है, बस कैसे इसका जो ग्राफ है कैसा होगा बस हमें इसी के बारे में पढ़ना है।
हम लोग पिछले वीडियो में एक द्विघात बहुपद पी एक्स बराबर x square minus three x minus चार के शून्यकों के बारे में हम लोग चर्चा कर चुके हैं। और हम देखे हैं कि जो ये द्विघात बहुपद का जो शून्यक आया था वो चार और माइनस एक आया हुआ था। अब हम इस द्विघात बहुपद का ग्राफ खींचते हैं, कैसा होता है। देखते हैं कि ये जो ग्राफ है वो आपका एक्स एक्सिस पे आपका माइनस वन और ज़ीरो पे कट करता है और आपका चार और ज़ीरो पे करता है। इसका जो ग्राफ है वो आपका परवलयकार है, वो वक, वक्र है और वो ऊपर की ओर मुंह खुला हुआ है। हम यहाँ देखते हैं कि कि किसी द्विघात बहुपद a x square plus b x plus c के शून्यक उन बिंदुओं के एक्स निर्देशांक है जहां y बराबर a x square plus b x plus c का ग्राफ एक्स अक्ष को प्रतिच्छेद करता है।
अब हम y बराबर a x square plus b x plus c के ग्राफों का अध्ययन करते हैं तो हमें मिलता है कि इस तीन स्थिति हमें प्राप्त होती है। पहला स्थिति, या ग्राफ एक्स एक्सिस को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है, दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है, यानी कि जो जो ग्राफ है वो हमें दो शून्यक दे रहा है। दूसरी स्थिति में जो ग्राफ है वो एक्स एक्सिस को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है, तो इस स्थिति में हमें
इस स्थिति में हमें एक शून्यक प्राप्त होगा। तीसरा स्थिति में हम देखते हैं कि जो ग्राफ है वो एक्स एक्सिस को कहीं भी टच नहीं कर रहा है, कहीं भी स्पर्श नहीं हो रहा है, यानी कि जो इसका जो शून्यक होगा द्विघात बहुपद का वो जीरो शून्यक होगा, ये कोई भी शून्यक नहीं देगा। अब हम देखते हैं त्रिघात बहुपद के शून्यकों का ज्यामितीय अर्थ। एक हम त्रिघात बहुपद लिए हुए हैं y बराबर x cube minus four x, इसका ग्राफ नीचे बना हुआ है। इसको ग्राफ बनाने का तरीका हम लोगों को नहीं पढ़ना है। अब आज पढ़ाए गए विषयों से संबंधित कुछ प्रश्न हैं जो कि प्रश्नावली 2.1 के हैं, उसको आप लोग हल कर लीजिएगा। धन्यवाद।